BhangraWale babaji के नाम से जो वीडियो वायरल हुआ था वो संसार में नहीं रहे, वो लोगों को द्वारा परेशान करने पे दुखी होके और आज उन्होंने जो है आत्महत्या कर ली है lohawat के अंदर। लेकिन पूरी घटना क्या मैं आपको बताने का प्रयास करता हूँ कि आज से कुछ महीने पहले कुछ इन्फ्लुएंसर जो हैं वो रास्ते पे चल रहे थे और सामने से babaji एक रेत के अंदर से निकल रहे थे ट्रॉली लेके। तब उन्होंने सोचा कि क्यों ना babaji की मदद कर दी जाए और उन्होंने उस समय का एक वीडियो रिकॉर्ड किया था जिसके अंदर babaji ने बोल दिया था कि भंगार लेना कहीं, और इस प्रकार के कुछ शब्द बोल दिए थे जो बहुत ज़्यादा वायरल हुए थे और वो वीडियो करोड़ों लोगों ने देखा था। तब वीडियो को ज़्यादा देखने की वजह से सभी इन्फ्लुएंसर को ऐसा लगा कि हम क्यों ना babaji जहाँ भी मिले उनका वीडियो रिकॉर्ड करें, लेकिन babaji की मानसिक स्थिति ठीक नहीं थी। जब लोग उनके पास जाते थे वो परेशान होते थे। इस परेशानी को देखते हुए जिन फर्स्ट इन्फ्लुएंसरों ने वो वीडियो बनाया था उन्होंने बाकायदा लोगों से अपील की कि babaji की मानसिक स्थिति ठीक नहीं है, हमारा वीडियो एक्सीडेंटली रिकॉर्ड हुआ है और आप लोग ये वीडियो नहीं बनाएं। लेकिन वीडियो बनाने की जो परिस्थितियां हैं वो रुकी नहीं। babaji जहाँ भी जाते थे उनको लोग परेशान करते थे। कुछ संस्थाओं ने भी उन आगे आने और babaji की मदद करने का एक वीडियो हुआ है, बना है, जिसके अंदर बताया गया, दिखाया गया कि babaji को हमने जो है आज अडॉप्ट कर लिया और babaji को हम आज से जो है इस प्रकार दर दर भटकने नहीं देंगे, babaji की मदद करेंगे। लेकिन babaji ना तो संस्था के पास थे ना कहीं और थे। babaji फिर अपना सड़कों पे चल रहे थे। सड़कों पे चलते चलते लोग उनके जहाँ भी जाते थे पीछे पड़ जाते थे क्योंकि उनका वीडियो बहुत वायरल हुआ था। और आज की घटना है, आज लगभग बारह एक बजे के समथिंग वो lohawat गांव के अंदर पहुंचे थे। lohawat गांव में जब वो पहुंचे थे, lohawat जो है फलोदी के पास पड़ता है, तहसील है, गांव नहीं है, सॉरी मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो lohawat तहसील के अंदर जब वो पहुंचे थे babaji, तो वहाँ पे उनके साथ में बहुत सारे लोगों का हुजूम चढ़ रहा था, बाइक लिए हुए लोग चल रहे थे और babaji को लगातार परेशान कर रहे थे। lohawat के अंदर जब babaji पहुंचे थे तो लोगों के परेशान करने से वो बहुत दुखी थे और babaji ने कुछ देर के लिए वहाँ रात की सांस लेने का प्रयास किया, लेकिन उन्होंने babaji की लोगों ने पीछा नहीं छोड़ा। babaji ने कई बार अपने कपड़े उतार दिए और लोगों के सामने लोगों को डरा के दूर भगाने का प्रयास किया, लेकिन जो वहाँ पे लोग थे वो babaji को घेर के ही बैठ गए थे। बताया ऐसा भी सुनने में आया था कि babaji ने परेशान होके वहाँ पे कुछ बा-, गाड़ी वाले लोग भी पहुँचे थे, तो babaji ने सोचा कि ये भी मुझे परेशान करने पहुँचे, तो उनके ईंट वगैरह भी मार दी, कुछ गाड़ियों के कांच भी जो है ये गाड़ी का फूटने का संदेश हमें इस प्रकार को सुनने को मिल रहा है। लेकिन ये शाम ढलते ढलते आज शाम सात बजे तक जो है babaji को इतना परेशान कर दिया था कि जो BhangraWale babaji के नाम से आप लोग नाम सुनते आ रहे हैं, वो lohawat के अंदर उन्होंने एक खेजड़ी के पेड़ के ऊपर लटक कर अपनी आत्महत्या कर ली। ये आत्महत्या कोई सीधी सादी नहीं हुई है, इसके अंदर babaji ने कई अटेम्प्ट किए हैं, लेकिन लोग सामने तमाशा देखते रहे और कोई भी आदमी मदद करने के लिए आगे नहीं आए। बताया जा रहा कि वहाँ पे बहुत सारे लोगों की भीड़ थी और भीड़ के सामने जो है एक सड़क भी वहाँ से गुजर रही है, बहुत मतलब बिजी एरिया है। वहाँ पे एक पेड़ के ऊपर babaji चढ़ते हैं। babaji पहली डाली के ऊपर जो है अपने आप को लटकाने का प्रयास करते हैं, लेकिन वो लटकाने में विफल रहते हैं। उसके बाद में दूसरी डाली पे लटकते हैं babaji। लटकते समय वो रस्सा पकड़ लेते हैं, यानी कि आदमी कई बार जो है इस प्रकार के स्टेप उठा लेता है, लेकिन फिर भी सोचता है कि क्यों ना मैं अपने आप को बचा लूँ। लेकिन दूर खड़े लोगों ने उनका तमाशा देखा, लेकिन कोई भी व्यक्ति वहाँ बचाने के लिए नहीं गया और आखिर babaji जो है वहाँ पर लटक के और तड़प के अपना जो है दम तोड़ दिया था।
आज lohawat के अंदर उन्होंने जो है अपना जीवन है वो समाप्त कर लिया, लेकिन babaji का ये जीवन समाप्त वो होते होते एक संदेश दे गए हैं कि किस प्रकार जो है इस प्रकार के वीडियो हैं एक व्यक्ति की जान ले लेते हैं। बहुत बार ऐसा देखा गया है कि इन्फ्लुएंसर द्वारा इस प्रकार के वीडियोस जो हैं रिकॉर्ड हो जाते हैं और वो लोगों के दुख के कारण बन जाते हैं। ऐसा ही इन babaji के साथ हुआ। एक बार जो है एक्सीडेंटली रिकॉर्ड हुआ वीडियो babaji के लिए एक बहुत बड़ी दुविधा बन गए। हालांकि वो वीडियो अब जो है सोशल मीडिया पे हर आदमी के प्लेटफार्म पे या हर खुद व्यक्ति के द्वारा babaji की आवाज़ को जो है डब करके और अपना एक्टिंग करके वीडियो बनाया गया, जो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ। और उसी के चलते बहुत सारे फैक्ट बने हैं कि जगह जगह पर जाने पे babaji को परेशान संस्थाओं द्वारा उनको अडॉप्ट करने की जो बात कही गई थी वो बात भी जो है अगर हम देखें तो सामने ऐसी नहीं आई। अगर अडॉप्ट किया था तो babaji को क्यों छोड़ा? ये जो है babaji का जो वीडियो है वो किन परिस्थितियों के अंदर वायरल हुआ, किन परिस्थितियों के अंदर जो है babaji को जो है ये जीवन जीना पड़ रहा था, ये जिम्मेदारी बनती है प्रशासन और, अ, आसपास के क्षेत्र के अंदर रहने वाले लोगों की, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ना तो प्रशासन को इसके बारे में ज्ञात था या ज्ञात नहीं था, वो भी एक बहुत बड़ा जांच का विषय है। प्रशासन को अगर ज्ञात था तो प्रशासन ने इस प्रकार के babaji के प्रति जो है संवेदनता क्यों नहीं दिखाई। दूसरा जो है इस प्रकार के लोग lohawat के अंदर जो है ये घटना जो आज घटित हुई है वो एक दो घंटे में नहीं घटित हुई। बताया जा रहा है कि लगभग बारह एक बजे के समथिंग babaji lohawat में पहुंचते हैं और शाम को सात बजे के समथिंग जो है babaji ने अपना आपका जीवन जो है वो समाप्त किया है। और वो समाप्त करते समय भी बहुत सारे लोग जो हैं उसके आसपास के क्षेत्र के अंदर थे। कुछ लोग जो हैं babaji के तमाशा जो है, कुछ लोगों को ये तमाशा लग रहा था, उन्होंने babaji की इस जीवन लीला को समाप्त होते हुए अपनी आंखों के सामने देखा, लेकिन कोई भी आगे मदद के लिए नहीं आया, जो एक बहुत बड़ा जांच का विषय है। क्योंकि जरूर आदमी की जो है मानसिक स्थिति खराब हो सकती है, लेकिन मानसिक स्थिति खराब होने के बाद में क्या हमारी एक मानवीयता के रो-, तौर पे जिम्मेदारियां हट जाती है? क्या हमें इस प्रकार के काम करने से पहले सोचना नहीं चाहिए कि हम जो काम कर रहे हैं वो किस प्रकार किसी के लिए बहुत बड़ी दुविधा का कारण बन सकता है, जो हम कर रहे हैं वो किस प्रकार जो है एक व्यक्ति की जो है इतना बड़ा आफत बन जाएगा जिसको हम कभी भूल नहीं पाएंगे। और आज जो है BhangraWale Babaji के नाम से जो babaji सड़कों पे चल रहे थे वो आज के बाद में आपको नहीं दिखेंगे, क्योंकि लोगों की परेशानी की वजह से आज उन्होंने अपना आप को समाप्त कर लिया। आप लोगों का इस प्रकार की मानसिकता के बारे में क्या कहना है? जिन लोगों ने babaji को परेशान किया, जिन लोगों ने वीडियो बनाया, उन लोगों के बारे में आप लोगों का क्या कहना जरूर कमेंट करें। मैं आपको भोज भाई फिर हाजिर हूँगा, लेकिन मैं तो यही निवेदन करूंगा कि इस प्रकार के जो व्यक्ति हैं, इस प्रकार के जो मानसिक रूप से किसी प्रकार की बीमारी है मानसिक रूप की, और लोग जिनकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं है, हमें उन्हें परेशान करने की बजाय उनके मददगार बनना चाहिए, ना कि अपनी टीआरपी बढ़ाने के लिए इस प्रकार के लोगों के जान के दुश्मन बनना चाहिए। मैं आपका भोज भाई फिर हाजिर हूँगा, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप अपने कमेंट जरूर ड्रॉप करें। BhangraWale Babaji जो जैसे भी थे अपने परिवार के लिए, अपनों के लिए और इस दुनिया के लिए, वो अब हमेशा के लिए यादगार बन के रह गए। जय हिंद जय भारत।